नमस्कार दोस्तों, मैं विजय सैनी आपका Mammal Bonsai में फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर गार्डन में क्रीपर्स ना हो तो गार्डन जो है अधूरा सा लगता है। क्रीपर्स कुछ तरह की होती हैं, कुछ में फूल आते हैं, कुछ में फूल नहीं आते, कुछ सदाबहार होती है जो अपनी पत्तियों की वजह से ही जो है लोकप्रिय होती है। अगर आप भी अपने गार्डन में कुछ क्रीपर्स लगाना चाहते हैं तो आज का वीडियो जरूर देखिएगा। आज के वीडियो में हम कुछ ऐसी क्रीपर्स के बारे में आपको बताएंगे जो तेजी से बढ़ती है, यानी कि आपने गार्डन में लगाया और तेजी से उनकी ग्रोथ हो जाएगी। तो चलिए वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। नंबर एक, मधुमालती। मधुमालती को रंगून creeper के नाम से जाना जाता है। इस लता में बहुत खूबसूरत फूल आते हैं जो गुच्छे में लगे होते हैं। इनके फूल सफेद गुलाबी रंग के होते हैं। इसमें फूल पहले जो है सफेद रंग के रहते हैं, फिर गुलाबी रंग के हो जाते हैं और बाद में लाल रंग के हो जाते हैं। तो जो गुच्छा है फूलों का वो आपको रंग बिरंगा दिखाई देगा। ऐसा इसलिए है ताकि पोलिनेटर को आकर्षित किया जा सके। मधुमालती की बेल आठ मीटर तक बढ़ सकती है। मधुमालती को ऐसी जगह पे लगाएं जहाँ पे इसको प्रॉपर धूप मिलती रहे। अगर आपके यहाँ पे तेज धूप नहीं आती है तो इसको सेमी शेड में भी लगा सकते हैं। अच्छे फूल लेने के लिए समय समय पर इसको जो है कंपोस्ट देते रहें। मधुमालती को कटिंग से भी लगा सकते हैं। इसे गमले में और जमीन में दोनों जगह पे आप लगा सकते हैं। इसकी ड्वार्फ वैरायटी भी आती है, जिसमें अगर आप इसको गमले में लगाते हैं तो ड्वार्फ वैरायटी लें, जिसमें स्टार्टिंग में आपके फूल आने शुरू हो जाएंगे। नंबर दो, morning glory. Morning glory भी बहुत तेजी से बढ़ती है। Morning Glory को बीज से उगाना आसान है। इसको बीज से हम कैसे उगा सकते हैं, इस टॉपिक पर मैंने पहले ही वीडियो बनाया हुआ है, आप चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं। उसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मैंने मेरे गार्डन में एक बार एक बेल लगाई थी morning Glory की, उसके बाद मुझे इसे लगाने की जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि जब इसमें फूल आते हैं तो उसके बाद इसमें बीज बन जाते हैं, जो कि बीज अगर आप हार्वेस्ट नहीं करते हैं तो वहीं पे बिखर जाते हैं और सीजन आने पे अपने आप उग जाते हैं। ये फरवरी में उगना स्टार्ट कर देते हैं। मेरे गार्डन में अभी छोटे-छोटे morning Glory ग्रो कर रहे हैं और इन पे छोटी सी बेल जब ग्रो करती है तभी इनमें फूल भी आ जाते हैं। इनको ज्यादा देखभाल की जरूरत नहीं होती है। गर्मियों में इनमें पानी जो है रेगुलर देते रहें। नंबर तीन, ट्रम्पेट Creeper. ये भी एक फास्ट ग्रोथ करने वाली बेल है। इसे भी मैंने एक बार गार्डन में लगाया था और अब जो है मेरे गार्डन में बहुत सारी हो गई है और मैंने बहुत सी तो निकाल भी दी है। इसका रीजन ये है कि ये बेल अगर मिट्टी में जहाँ पे टच होती है या किसी पेड़ पे टच होती है वहीं पर अपनी जड़ें चला देती है और इसको आप वहां से काट के अलग भी ग्रो कर सकते हैं। इसमें बहुत खूबसूरत नारंगी रंग के फूल आते हैं जो गुच्छे में आते हैं। उनकी शेप जो है ट्रम्पेट जैसी होती है, जिसकी वजह से इसका नाम ट्रम्पेट Creeper पड़ा है। इसे धूप में और सेमी शेड दोनों जगह पे लगा सकते हैं। गर्मियों में इसे भी पानी का खास ध्यान रखें। अगर पॉट में लगी है तो खासकर पानी का ध्यान रखें। नंबर चार, छिपकली बेल। छिपकली बेल फूलों के लिए नहीं जानी जाती। इसका नाम छिपकली बेल इसलिए पड़ा है क्योंकि लोग इसको ज्यादातर पुरानी दीवार, खराब दीवार को ढकने के लिए करते हैं, क्योंकि ये दीवार पर जैसे छिपकली चिपक जाती है वैसे चिपक जाती है और छिपकली के पंजों की तरह ही इसमें जो रूट्स आती है जो कि दीवार को जकड़ लेती है और इस तरह से ये दीवार पर फैल जाती है और पूरी दीवार को कवर कर सकती है। आप चाहें तो इसको किसी ट्री पर भी चढ़ा सकते हैं या मोस्टिक पर, जहाँ भी आप इसको चढ़ाना चाहें चढ़ा सकते हैं। ये बहुत तेजी से ग्रो करती है। एक बार आपने इसको लगा दिया तो ये बहुत जल्दी जल्दी फैल जाती है। इसे भी धूप पसंद है, धूप में आप इसको लगा सकते हैं। ये सेमी शेड में भी ग्रो हो जाती है। अगर आप इसको पॉट वगैरह में लगाते हैं तो तेज हीट से इसको थोड़ा बचाएं, मिट्टी में थोड़ी सी नमी बनाए रखें। इसको प्रोपोगेट करना बहुत आसान है। जैसे कि मैंने बताया, इसकी जो जड़ें हैं जहां भी ये टच करती है वहीं पे जड़ें चला देती है, तो इसको एज ए कटिंग ग्रो करना बहुत ही आसान है। नंबर पांच, जूही। जूही की बेल पर सफेद रंग के फूल आते हैं और ये बेल जो है एक बार आपने लगा दी तो उसके पास उसके बाद बहुत जल्दी से ग्रो हो जाती है, यानी कि ये भी तेज ग्रोथ करती है। मैंने ये जो बेल है ये आई थिंक लास्ट ईयर ही लगाई थी और ये छोटी सी थी, लेकिन अब देखिए ये इसने मेरा जो ये लोहे का नेट है ये पूरा पार कर दिया और ऊपर भी बहुत ज्यादा ग्रो कर गई। तो ये बहुत जल्दी फैल जाती है। इसको भी आप किसी चीज पर चढ़ा सकते हैं, पेड़ पर, किसी स्टिक पर, या जो लोहे का जाल है, नेट है, उन पर भी आप इसको इजिली चढ़ा सकते हैं। आप चाहें तो इसको गमले में भी लगा सकते हैं, एक सपोर्ट देकर आप इसको गमले में ही ट्रेलिंग बनाकर चढ़ा सकते हैं। अच्छी फ्लोवरिंग के लिए इसमें खाद जो है वो जरूर डालें और धूप जहाँ पे इसको मिल सके ऐसी जगह पे इसको रखें। मिट्टी में नमी बना के रखें, गर्मियों में खासकर। सर्दियों में आप चाहें तो पानी कम दे सकते हैं या जब सोइल ड्राई होने लगे तब इसमें पानी दे सकते हैं। नंबर छह, रोज Creeper. दोस्तों गुलाब के पौधे तो आपने जरूर देखे होंगे, गुलाब सभी को पसंद होते हैं, लेकिन गुलाब की जो बेल होती है उसके फूल काफी खूबसूरत होते हैं और क्योंकि ये एक बेल होती है तो इसको जो है गार्डन के मेन गेट पर लगाकर उसको सजाना या गार्डन में कहीं भी आप इसको फैला सकते हैं, चढ़ा सकते हैं किसी भी चीज पर। मैंने ये जो गुलाब की आपको लता दिख रही है ये कटिंग से लगाई थी और मेरे इस जाल पर ये फैल गई है। इसमें फूल जो है गुच्छे में आते हैं और इसके फूल जो है देसी गुलाब या जो इंग्लिश गुलाब है उसके मुकाबले में ज्यादा दिन तक रुकते हैं। ये क्या है, एक बेल जैसे ग्रो करेगी उनमें से बहुत सी शाखाएं निकलेगी और उन सभी शाखाओं पर जो है फूल आते हैं। तो गुलाब की बेल को आप अपने गार्डन में जरूर ऐड कीजिए, बहुत खूबसूरत लगती है और इसको लगाना भी आसान है और केयर भी इसकी बहुत कम करनी होती है। नंबर सात, बटरफ्लाई पी।
इसे ज़्यादातर लोग अपराजिता के नाम से जानते हैं और इसके और भी बहुत से नाम हैं, जैसे blue pea, pigeon wings, blue bell, vine, Neelkanth आदि। ये एक फूल वाली Creeper है। इसे कुछ लोग खरपतवार भी मानते हैं, क्योंकि एक बार अगर आपने इसको ज़मीन में लगा दिया तो क्या है, इसमें ढेर सारी फलियां आती है जो अपने आप खुलकर बिखर जाती है, तो उसमें जो बीज होते हैं वो आसपास बिखर जाते हैं और ये खरपतवार की तरह फिर ग्रो करने लगती है। मेरे गार्डन में मैंने स्टार्टिंग में एक बेल लगाई थी और अब जो है ढेर सारी बेल जो है इधर उधर उगती रहती है। अपराजिता की बेल जो है ये बहुत सेहतमंद भी होती है। काफ़ी लोग जो है इसके फूल की चाय बनाकर पीते हैं जो कि सेहतमंद होती है और बहुत से रोगों में भी इसकी दवाई, इसको दवाई की तरह यूज़ किया जाता है। दोस्तों आयुर्वेदिक जो पौधे होते हैं उस पर हमने एक प्लेलिस्ट बना रखी है आयुर्वेदिक पौधों की, तो वो आप चेक कर सकते हैं। उसमें आपको जो आयुर्वेदिक पौधे होते हैं, जड़ी बूटी वाले जो पौधे होते हैं, उनके बारे में बताया गया है कि वो क्या क्या उनके गुण हैं और क्या वो काम आती है, तो वो प्लेलिस्ट आप चेक कर सकते हैं। उसका लिंक भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों ये कुछ क्रीपर्स हैं जो काफ़ी तेज़ी से ग्रो करती है और इनको आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं। इनमें से छिपकली बेल को छोड़कर सभी में फ्लोरिंग होती है, तो फूलों से आपका गार्डन भर जाएगा। आपको इनमें से कौन सी Creeper सबसे ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपने माता-पिता का ख्याल रखना। शुक्रिया।